फ्रेंड्स, जब आपका मन ना करे आलू मेथी खाने का और आलू मटर खाने का तो आप बनाएँ सब्ज़ी मेथी मटर मलाई। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। जितनी ये टेस्टी लगती है बनाने में उतनी ही ये आसान है और बहुत ही झट से बन के तैयार हो जाती है। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो बनाना शुरू करते हैं। मैंने ये थोड़ी सी मेथी ली है, इसको बारीक काट लिया है और साफ़ पानी से इसको धो लिया है। फ्रेश मेथी लें हरी हरी, तो इससे सब्ज़ी काफ़ी अच्छी बन के तैयार होती है। कढ़ाई में ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे और एक कटा हुआ प्याज डालूँगी मैं इसमें, बारीक काट लिया इसको। इसको हल्का सा हमें भूनना है, ज़्यादा नहीं करेंगे इसको लाल। अब इसमें बारीक कटा हुआ धनिया लहसुन डाल दूँगी। इसको भी भून लेंगे प्याज के साथ। प्याज अच्छे से भुन चुके हैं, इसमें हम दो कटे हुए टमाटर डालेंगे। मैंने काट के डाले हैं, आप टमाटर की प्यूरी भी बना के डाल सकते हैं। और हम इसे अच्छे से चला देंगे। और दो कटी हरी मिर्च मैं इसमें डालूँगी। हमने इसमें टमाटर डाले हैं तो इसे सॉफ्ट करने के लिए थोड़ा सा नमक डाल देंगे, जिससे टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँ। और इसे थोड़ी देर पकाएँगे। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं और ऑयल रिलीज़ हो गया है। अब हम इसमें थोड़े से मसाले डाल देंगे। मैंने ये थोड़ा सा मिर्च मैंने स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डाला है और धनिया पाउडर डाला है। एक चौथाई मैंने हल्दी डाली है। मसालों को चला देंगे और इन्हें दो सेकंड अच्छे से कुक करेंगे। देखिए कलर भी कितना प्यारा आने लग गया है मसाले में। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। ये हरी मटर है, आप सल्फर मटर भी डाल सकते हैं। मटर का सीज़न है तो हरी मटर से आप बनाएँ इस सब्ज़ी को, बहुत अच्छी लगती है, टेस्टी। इसको हम मसाले के साथ ही मटर को पका लेंगे, सॉफ्ट हो जाएगी मटर। पाँच मिनट हम इसे ढक के पकाएँगे मसाले के साथ। थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी जिससे मसाले ना जलें और हम इसको चला देंगे।
ये मसाले के साथ अच्छे से पक जाएगी और इसको ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। ये देखिए मसाले और मटर अच्छे से पक चुके हैं ये। अब हम इसमें मेथी डाल देंगे। मेथी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए कलर कितना प्यारा है इसमें। इस तरह से ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमें सपोर्ट करें। ये देखिए मेथी थोड़ी सी हो गई है ये भुनकर। थोड़ा सा मैं पानी ऐड कर दूँगी इसमें और इसको पाँच मिनट कुक करेंगे। ये देखिए मेथी भी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें डालें हैं ताज़ा फ्रेश मलाई। इसको मैंने फेंट लिया था, ये घर की मलाई है, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप फ्रेश ही मलाई डालें इसमें और इसको अच्छे से हम मिला देंगे। इससे बहुत ही क्रीमी क्रीमी हमारी ये सब्ज़ी बनके तैयार होगी फ्रेंड्स। हम इसे थोड़ी देर कुक करेंगे। हम सब्ज़ी को चला देंगे। देखिए मलाई अच्छे से मिक्स हो चुकी है और सब्ज़ी भी लगभग हमारी तैयार हो गई है। अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। ये फ्रेश धनिया है। अब हम इसे फिर से कुक करेंगे थोड़ी देर। इसमें हम थोड़ा सा चीनी डालेंगे, इससे टेस्ट अलग से चेंज हो जाएगा और इसमें जो भी कड़वाहट होती है वो सब दूर हो जाएगी और बहुत ही लाजवाब हमारी मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। इस तरह से ज़रूर बनाएं। गैस को बंद कर देंगे। देखिए कितनी अच्छी लाजवाब हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। ना ये पतली है ज़्यादा और ना ही ये मोटी है, इसकी ग्रेवी बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हुई है। इस तरह से ज़रूर बनाएं। इसको आप चावल के साथ और पराठे के साथ खा के एंजॉय करें। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.